Yes, so hello everyone, Hitesh here and today we're gonna talk about the movie called Bloody Daddy, जिसको आप फ्री में वॉच आउट कर सकते हैं। लेकिन अगर बिजी शेड्यूल के चलते टाइम बचाकर फटाफट से अपने मूवी को भी इंजॉय करना चाहते हैं और डेटा भी बचाना चाहते हैं तो हम किस दिन काम में आएंगे।
Thanks.
So now without wasting any time चलिए आते हैं डायरेक्टली इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ, जिसकी शुरुआत में हमें 2020 का वक्त दिखाया जाता है, यानी कि क्वारंटीन चल रहा था, हर कोई अपने घर में था और जगह दिखाई जाती है कनॉट प्लेस। सुबह के बज रहे थे आठ। यहाँ दो पुलिस ऑफिसर सुमीर और जग्गी, जिन्हें की एक लीड मिली थी कि आज ड्रग डीलिंग होने वाली है, उसका ऑलरेडी इंतजार कर रहे थे और थोड़ी ही देर में ड्रग डील करने वाली गाड़ी उनके सामने से निकलती है। सुमेर और जग्गी उनका पीछा करते हैं और थोड़ी देर बाद में इन दोनों की कार आपस में टकरा जाती है। इस कार में भी ऑलरेडी दो लोग बैठे थे, इनके बीच में शूट आउट हो जाता है, जिसमें से एक शख्स तो वहीं मारा जाता है और वहीं दूसरा शख्स सुमेर का चेहरा देख लेता है। अब कहीं वो बंदा जाकर अपने सीनियर्स को ये बात ना बता दे कि सुमेर ने हमारी गाड़ी रोकी थी, तो बड़े गुंडे आकर सुमेर को जान से ना मार दे, इसलिए वो उससे जान से मारने के लिए उसके पीछे पीछे भागता है, मगर वो बंदा वहां से निकलने में कामयाब हो जाता है। हालांकि ये लोग उस ड्रग डीलिंग को रोकने में तो कामयाब हो गए थे, मगर मजे की बात ये थी कि उस पूरे ड्रग के बैग में तीन किलो ड्रग्स एक्स्ट्रा था। इस वक्त सुमेर को गोली लगी थी और वो अपने होटल रूम में चला जाता है। अब यहाँ व्यूअर्स को पता चलता है कि उसका एक बेटा भी है जिसका नाम है अथर्व, और इस वक्त सुमेर का अपने वाइफ के साथ ऑलमोस्ट डाइवोर्स हो चुका है और अब उसकी वाइफ रिया अपने एक दूसरे बंदे के साथ रहना स्टार्ट कर देती है। मगर फिर भी सुमेर को अपने बेटे अथर्व से प्यार होता है और इस वक्त वो गुरुग्राम के एक होटल के अंदर अथर्व के साथ थोड़ा क्वालिटी टाइम स्पेंड करने के लिए रुका हुआ था। अब यहाँ पर थोड़ी सी फनी कॉन्वर्सेशन है, मगर वो इस कहानी की एक इंपॉर्टेंट कॉन्वर्सेशन है। अथर्व को डायरेक्ट मिल्क पसंद नहीं था, उसे पसंद था gluten free milk with sugar free breakfast. तो यहाँ पर सुमेर कहता है कि फिर डायरेक्ट हवाई खा ले, अभी इस एज के अंदर सब कुछ खा सकता है, अभी से इतने नखरे दिखाएगा तो आगे बॉडी कैसे बनेगी, वेटर इसके लिए सब कुछ लेकर आओ। अथर्व यहाँ अपने फादर से परेशान, क्योंकि वो उसके बारे में कभी ना तो पहले समझा करते थे और ना ही समझ रहे थे, इसलिए वो उनसे परेशान होकर अपने रूम में चला जाता है। यहाँ पर सुबह के शूट आउट की वजह से कनॉट प्लेस में बहुत ही ज्यादा भीड़ इकट्ठा हो चुकी थी और इन्वेस्टिगेशन के लिए तो यही दोनों ऑफिसर भी पहुंचे थे। इसी के साथ वहां पर दो पुलिस ऑफिसर्स और भी थे जिनका नाम था समीर और अदिति। हालांकि ये केस पहले सुमेर हैंडल करने वाला था, मगर ऊपर से ऑर्डर्स आए थे कि अब समीर इस केस को हैंडल करेगा। थोड़ी ही देर में सुमेर को कॉल आता है जिसका नाम था सिकंदर, और वो बताता है कि तूने मेरा ड्रग्स चुराया है मेरे लोगों से, जितना जल्दी हो सके मुझे वापस ला करके दे दे, क्योंकि तेरा बेटा हमारे कब्जे में है। और अब क्योंकि सुबह से रिया अपने बेटे अथर्व को कॉल कर रही थी, कॉल वो पिक कर नहीं रहा था, इसलिए वो सीधा सुमेर के पास आ जाती है और कहती है कि तुम्हारी वजह से मेरा बेटा गायब हुआ है, जाकर उसे लेकर आओ। अब यहाँ पर सुमेर जग्गी से कहता है कि जो ड्रग्स हमने सुबह उन गुंडों से चुराया था वो पूरा ड्रग्स सिकंदर का था, जो कि गुरुग्राम के सेवन स्टार होटल एमरल्ड का मालिक है, अगर हमने उसे ड्रग्स नहीं दिया तो वो मेरे बेटे को मार देगा। जिस पर जगी कहता है कि यार उसमें तीन किलो ड्रग्स एक्स्ट्रा है, उसे निकाल लेते हैं, हमारी लाइफ तो उसी में सेट हो जाएगी। मगर इस वक्त सुमेर को उस पर बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ रहा था और वो उसमें चांटे मिलाकर सीधा उस ड्रग्स को लेकर होटल एमरल्ड पहुंच जाता है। हालांकि वक्त तो क्वारंटीन का था, मगर फिर भी सेवन स्टार होटल्स तभी चल पाएंगे ना जब बड़ी बड़ी पार्टीज और शादियां वहां पर कंडक्ट होंगी। तो यहाँ पर कुछ अमीरों की एक बड़ी शादी चल रही थी, इसी के बीच में सुमेर पहुंच चुका था उन ड्रग्स की डील के बदले अपने बेटे को लेने के लिए। अब यहाँ पर वो सबसे पहले एक छोटा सैंपल निकालकर बाकी की ड्रग्स को टॉयलेट की सीलिंग डक में डालकर सिकंदर के पास पहुंच जाता है और बताता है कि ये सैंपल है, इसे चेक कर लो, बाकी का ड्रग्स मेरे पास ही है, मैं बाकी का ड्रग्स तब दूंगा जब तुम मेरे बेटे को मुझ तक ला करके दोगे। मगर यही कहानी में ट्विस्ट आ जाता है। सुमेर का पीछा करते करते अदिति पहुंच चुकी थी उसी ड्रग्स को छिपाने के लिए, क्योंकि उसे ये लग रहा था कि सुबह हुए शूट आउट में कहीं ना कहीं सुमेर का हाथ है और पूरे ड्रग्स को वो मेल टॉयलेट की जगह फीमेल टॉयलेट में जाकर छिपा देती है और इस बात की खबर समीर को दे डालती है। ये तो ट्विस्ट था ही, इसी के साथ एक ट्विस्ट और मालूम चलता है कि समीर खुद भी ड्रग्स की हेरा फेरी किया करता था और वो अदिति को डिच करके उस पूरे ड्रग्स को अपनी कार में रख देता है। और यहाँ से कहानी इंटरेस्टिंग होनी शुरू हो जाती है, क्योंकि सिकंदर ने सुमेर को अपने ड्रग्स को लाने के लिए एक घंटा दिया था और जब सुमेर उस ड्रग्स को लेने के लिए जाता है तो वहां तो वो था ही नहीं, क्योंकि अदिति ने उसे चुरा लिया था। अब वो बेचारा तंग आकर इधर उधर ढूंढता है और सेम बैग को तलाश करके किचन में पहुंचकर आटे की थैलियां बनाना शुरू करता है जो कि बिल्कुल ड्रग्स जैसी दिखती हो। सुमेर को बार बार सिकंदर का कॉल आ रहा था कि ड्रग्स जल्दी लेकर के आप, मुझे जिस पार्टी को देना है वो पार्टी यहाँ पर आ चुकी है और वो पार्टी थी हामिद। अब जैसा कि समीर एक पुलिस वाला था तो वो ये बात जानता था कि अगर मैं इस जगह पर यह अफवाह फैला दूं कि सिविल ड्रेस के अंदर पुलिस वाले घूम रहे हैं तो इनकी ड्रग डीलिंग रुक भी जाएगी और ऊपर से होटल का स्टाफ भी यहाँ से जल्दी निकलने की कोशिश करेगा। तो वो बैग की चेन को खराब कर देता है और सीधा सिकंदर के पास आटे वाला बैग लेकर पहुंच जाता है। अब उसकी चेन तो खराब होती है, इसलिए हामिद उस ड्रग्स को चेक नहीं कर पाता और अब सिकंदर को भी सुमेर के बेटे अथर्व को छोड़ने का ऑर्डर पास करना पड़ता है। अब जब तक सुमेर अपने बेटे अथर्व तक पहुंचता, यहाँ कहानी में दो बड़े बड़े ट्विस्ट आ जाते हैं। नंबर वन ट्विस्ट तो ये कि हामिद को पता चल जाता है कि उसने ड्रग्स की जगह उसे आटा पकड़ाया है और दूसरा ट्विस्ट ये, सुमेर को पकड़ने के लिए अब समीर और अदिति उस होटल में पहुंच चुके थे। अब यहाँ कहानी में बहुत ज्यादा फाइट होती है और अगर इस फाइट को आप ध्यान से देखेंगे तो आपको बहुत हद तक जॉन विक फोर की कुछ झलकें नजर आएगी, यानी कि हैंड टू हैंड कॉम्बैट, उसके बाद में ग्लासेस का टूटना और एक लॉन्ग वन शॉट दिखाना। तो खैर लड़ाई को छोड़ते हैं और सीधा कंक्लूजन पर आते हैं। गुंडे बहुत ही ज्यादा थे और वो अगेन अथर्व को पकड़ करके ले जाते हैं। और अब सुमीर के लिए चैलेंज ये था कि असली ड्रग्स वाला बैग लेकर जब तक सिकंदर को ना दे दे उसका बेटा रिलीज नहीं होने वाला। खैर अब बैग तो अपनी जगह पर नहीं था, तो यहाँ पर गुस्से में आया सुमीर सीधा हामिद को ही गन पॉइंट करके सिकंदर के पास पहुंच जाता है और कहता है कि अगर मैं तेरे क्लाइंट को जान से ना मारूं इसके बदले मेरे बेटे को छोड़ दे। इस पर सिकंदर कहता है कि हामिद तो है भी बेकार, मुझे तो वैसे भी इसकी जरूरत नहीं थी। इतने में हामिद सिकंदर की पुरानी पोले खोलना शुरू कर देता है और कहता है कि मैं तेरी बीवी के बारे में सब जानता हूँ, वो तो मेरे पास रात को सोने के लिए आती है। ये बातें सुनकर सिकंदर को गुस्सा आता है और।
और वो खुद ही हामिद को जान से मार देता है। और अब बारी थी जान से मारने की सुमेर को। लेकिन अगर सुमेर मर जाता तो ज़ाहिर सी बात है, उसका करोड़ों का ड्रग्स उसे कभी नहीं मिलता। इसलिए वो कहता है कि भाग कर जा और कैसे भी करके मुझे मेरा ड्रग्स वापस ला करके दे। सुमेर होटल के बाहर निकलकर जग्गी को कॉल करता है और कहता है कि मुझसे मेरा ड्रग्स खो गया है, मुझे मेरा ड्रग्स ढूँढने में मदद कर ताकि मैं मेरे बेटे को बचा सकूँ। अब बेसिकली यहाँ पर जग्गी मिला हुआ था समीर से और समीर मिला हुआ था हामिद से। अब क्योंकि हामिद मर चुका था तो समीर सारा ड्रग्स खुद लेने के बारे में सोचता है और सुमीर को अपने रास्ते से हटा देना चाहता था। इसी बीच इन दोनों के वन टू वन कॉम्बैट भी होता है। देखने में फाइट बड़ी कूल थी क्योंकि रसोई के अंदर उबलते तेल और पास ही पड़े गरम गरम करचियों में ये दोनों एक दूसरे को पूरी तरीके से पेल रहे थे। मगर इतने में ही यहाँ पर सिकंदर के भेजे हुए गुंडे आ जाते हैं और वो सुमेर को जान से मारने वाले थे। इसीलिए अपनी जान बचाने के लिए सुमेर वहाँ चलती बड़ी पार्टी में पहुँच जाता है जो कि रॉयल फैमिली से बिलोंग करते थे और उनकी टेबल पर चढ़कर खाने को तो नहीं, लेकिन ग्लासेस को लात मार मार कर गिरा रहा था। अब क्योंकि बड़ी फैमिली है, वहाँ पर गन्स निकाली नहीं जा सकती थी, इसलिए चालाकी से सुमेर अपनी जान बचाकर वहाँ से निकल जाता है। इसी बीच हम अथर्व को देख पाते हैं, जिसकी कस्टडी इस वक्त डैनी के हाथों में थी। डैनी दारू पीकर इधर उधर झूम रहा था तो अथर्व मौका पाकर उसके फोन से अपने पापा को कॉल कर देता है और बताता है कि मैं गेमिंग जोन में हूँ, मुझे आकर बचा लो। मगर ये बातें करते हुए डैनी सुन लेता है और वो अथर्व में एक जोरदार चांटा बजा देता है और ये बात सुमेर को पता चल जाती है। और अब डैडी बन जाता है Bloody Daddy और उसके हाथ लग जाती है एक फ्लेम गन और वो पहुँच जाता है सीधा गेमिंग जोन में। पहुँचते के साथ ही वहाँ पर आग लगा देता है, हर किसी दुश्मन को धूल चटा देता है और अपने बेटे को वहाँ से लेकर जाने लगता है। खैर, फाइट बहुत ज़्यादा लंबी थी तो फाइट को एक्सप्लेन करने का मतलब नहीं बनता, सीधा आते हैं कंक्लूजन पर। सिकंदर का भाई डैनी जान से मारा जा चुका था और अब क्योंकि सिकंदर एक तो सेवन स्टार होटल का ओनर है और ऊपर से एक पुराना गुंडा भी था तो उसके पास में ऑलरेडी होटल में बहुत सारी गन्स, ग्रेनेड और वेपन्स मौजूद थे। तो वो अपने सारे के सारे सिक्योरिटी को वेपनाइज्ड कर देता है और भेज देता है सुमेर को जान से मारने के लिए। इस बीच होटल की पार्टी में बादशाह का गाना भी चल रहा था और ऊपर से अदिति और समीर सुमेर को जान से मारने के लिए उसके पीछे पीछे आ रहे थे। मगर वक्त रहते सुमेर उस जगह पर यह बात फैला देता है कि यहाँ पर बम फटने वाला है, जितना जल्दी हो सके यहाँ से निकल जाओ। और भगदड़ के बीच में वो अथर्व को लेकर वहाँ से निकल जाता है। और जिस गाड़ी में वो भागा था वो बेसिकली समीर की ही गाड़ी थी जिसके अंदर ओरिजिनल ड्रग्स पड़ा था। अब अपने आप को इनोसेंट साबित करने के लिए वो अदिति को मैसेज कर देता है कि ओरिजिनल ड्रग्स मेरे पास में पड़ा है और ऊपर से समीर ही वो ड्रग डीलर है जो कि इंटरनली इस पूरे रैकेट को चला रहा था। जैसे ही अदिति को पता चलता है कि इन सब के पीछे समीर है तो वो उसे शूट करने वाली थी, मगर मौका रहते ही सबसे पहले समीर अदिति को शूट कर देता है और फिर अपनी ही गाड़ी में बैठे सिकंदर को भी जान से मार देता है और फिर ड्राइवर को भी गोली मार देता है ताकि ऐसा लगे कि ये सारा शूट आउट सिकंदर ने किया है और बस समीर एट the end अपनी जान बचा करके वहाँ से निकला था। मगर अदिति तो ऑलरेडी जान चुकी थी कि मास्टरमाइंड ऑलरेडी समीर था तो पुलिस को समीर की सारी सच्चाई बता डालती है और इसी के साथ पुलिस समीर को पकड़ कर ले जाती है। ऊपर से ड्रग्स भी पुलिस को मिल जाता है और नेक्स्ट डे रिया को उसका बेटा अथर्व भी मिल जाता है। अब जैसा कि अथर्व और सुमेर के बीच में बॉन्डिंग नहीं थी, मगर उसके फादर ने उसकी जान बचाई थी, तो अब अथर्व को लगने लगता है कि मेरे फादर ही असली सुपर हीरो हैं। वहीं कहानी के एंड में सब कुछ सही हो जाता है, यानी कि रिया अपने न्यू हस्बैंड के साथ खुश थी, अथर्व अपने फादर सुमीर के साथ में खुश था, पुलिस को ड्रग्स मिल चुका था और समीर पहुंच चुका था सलाखों के पीछे। मगर गुत्थी अभी तक ये थी कि वो एक्स्ट्रा तीन किलो ड्रग्स गायब था, जिसमें अदिति सुमीर से पूछती है कि क्या तुम्हें उस ड्रग्स के बारे में कुछ मालूम है, तो सुमीर कहता है कि हम साथ मिलकर ढूंढ ही लेंगे, कोई बात नहीं। मगर इतने में ही अथर्व अपना गॉगल रखने के लिए जब गाड़ी के डैशबोर्ड में उसे रखने लगता है तो पता चलता है कि वो तीन किलो एक्स्ट्रा ड्रग्स सुमीर नहीं चुराया था। खैर अब वो तो अपने पापा के साथ मिल चुका था, तो ये लोग अब वहां से एक लॉन्ग वेकेशन के लिए निकल जाते हैं और इसी के साथ ये स्टोरी यहीं पर खत्म होती है। मुझे ऐसा लगता है कि एंटरटेनिंग मूवी थिएटर्स में रिलीज होनी चाहिए थी, क्योंकि फन फैक्ट इतने थे इसमें, इतनी सारी हंसी मजाक थी कि अगर ये थिएटर में रिलीज होती तो लोग ज्यादा एंजॉय कर पाते। खैर मेरा इस मूवी को लेकर के एंजॉयमेंट बहुत बढ़िया था, मुझे मूवी भी पर्सनली बहुत अच्छी लगी, story short crisp and clear थी और कैरेक्टराइजेशन बिल्डअप के लिए जितना टाइम चाहिए था उतना ही टाइम लिमिट दिया गया है। मुझे मूवी पर्सनली अच्छी लगी, आपको कैसी लगी comment सेक्शन में बताना मत भूलिएगा और अगर पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। मैं ऐसी ही मूवीज आपके लिए फ्यूचर में और लाता रहूंगा। सो तब तक के लिए keep watching and stay safe. मिलते हैं अगले वीडियो में।